Hello friends, welcome to S N D education classes. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे टॉपिक के ऊपर जिसमें कि हम विथ इमेज के साथ में welding के जितने भी टूल इक्विपमेंट्स होते हैं उनके बारे में हम आज चर्चा करने वाले हैं। तो अंत तक मेरे साथ बने रहें और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको पता चल सके कि भी नेक्स्ट वीडियो जो भी आता है वो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो फर्स्ट पॉइंट होगा हमारा जो कि ग्लव्स पेयर लेदर, जो कि लेदर के बने होते हैं, हमें सुरक्षा प्रदान करते हैं welding के दौरान। जो नेक्स्ट पॉइंट होता है वो होता है एप्रन लेदर, जो कि welding से जो है बॉडी को सुरक्षा या कपड़ों में आग नहीं लग जाए इसके लिए सुरक्षा प्रदान करता है। नेक्स्ट पॉइंट जो होगा वो होता है थर्ड पॉइंट, जो कि स्क्रीन वेल्डिंग हेलमेट टाइप होता है, जो कि ये हेलमेट हो गया लेकिन इसके ऊपर एक स्क्रीन लगी रहती है जो कि वेल्डिंग करने में सुरक्षा प्रदान भी करता है और साथ ही साथ वेल्डिंग को देखने में या करने के दौरान जो है मदद करता है। अब जो है फोर्थ पॉइंट वो कि स्क्रीन वेल्डिंग हेलमेट होता है। ये हेलमेट आपने देखा ही है, जैसा कि अगर हेलमेट का इस्तेमाल नहीं करते तो इस तरीके से स्क्रीन फेस गार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जो नेक्स्ट पॉइंट होगा वो होगा हमारा सेफ्टी गॉगल, जो कि वेल्डिंग के दौरान जो है हमको थोड़ी दूरी से ये स्पेटर जो है हमारी आंखों में ना चले जाए, इसके लिए गॉगल का इस्तेमाल करते हैं। अब जो नेक्स्ट पॉइंट होता है वो सिक्स पॉइंट, जो कि हैमर स्केलिंग, यानी कि zero point two five K G का होता है विथ हैंडल, जो कि यह हैमर होता है जो कि वेल्डिंग के दौरान कहीं पर भी ठोका पिंची करने में काम में लिया जाता है। अब जो बात होती है चीज़ल, कोल्ड चीज़ल, जो कि फ्लैट नाइनटीन एम एम की होती है, जो कि जो है ठंडी धातुओं को काटने में मदद करते हैं। अब सेंटर पंच जो होते हैं वैसे nine M M और into one twenty seven M M का होता है, लेकिन हाँ पंचेस कई प्रकार के होते हैं। अगर आप कहेंगे तो मैं उसका वीडियो डिस्क्राइब कर दूंगा। और इसी के साथ में जो नाइन्थ पॉइंट होता है वो होगा आपका डिवाइडर, जो कि ट्वेंटी सेंटीमीटर। वैसे बता दूं पंच जो होते हैं वो कहीं ना कहीं किसी जगह पे पॉइंट करने के लिए काम में लिए जाते हैं। अब जो डिवाइडर ट्वेंटी सेंटीमीटर होगा वो कुछ इस तरीके से रहेगा, जैसे कि आप जानते हैं ये डिवाइडर का काम क्या करना होता है। यहाँ पर पेंसिल लगी रहेगी, इसको हम चाहे जितना भी फैला सकते हैं। अब यहाँ पर जो बात करते हैं टेंथ पॉइंट की, जो कि कैलिपर आउटसाइडर 15 सेंटीमीटर, जो कि आउटसाइड कैलिपर है, किसी भी ब्लॉक को बीच में रखने के बाद इसको फैलाएंगे तो उसका जो है कितना डायमीटर है वो पता चल जाएगा, स्केल पे माप सकते हैं। इसी के तरीके से जो होता है इनसाइड भी होते हैं, कई तरीके के कैलिपर होते हैं जो कि इंटरनल डायमीटर को मापने में काम लेते हैं। अब जो इलेवंथ पॉइंट होगा वो rule sixty centimetre two fold brass tipped for to read inches in and M M में। तो ये कहने का मतलब ये है कि दो ब्रास के जो है स्केल एक साथ मर्ज किए होते हैं, किसी सेंटर से एक दूरी इतनी और एक दूरी इतनी कितनी होगी वो पता चल जाएगा। इसी के साथ में जो ट्वेल्व पॉइंट होता है वो होता है वायर ब्रश, जो कि fifteen centimetre into three point seven M M का होता है। ये इसका साइज़ होता है स्टैंडर्ड, जो कि मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। जैसे कि वेल्डिंग के दौरान अगर स्पेटर गिरते हैं बहुत बारीक बारीक से मेटलिक, तो उनको जो है साफ़ करने के लिए ये काम में लिया जाता है। इसी के साथ में जो होता है एक स्पार्क लाइटर होगा, जो कि स्पार्क करने के लिए काम में लिए जाते हैं। और 14 पॉइंट जो होता है सेफ्टी बूट्स फॉर वेल्डर, जो कि स्पेटर अगर welding के दौरान कहीं पैर वैर पे गिर रहा हो तो ये सेफ्टी देते हैं। अब इसी के साथ में जो होता है सेफ्टी गोगल, जो कि सेफ्टी प्रदान करते हैं नॉर्मली, ठीक है। और इसी के साथ में जो नेक्स्ट पॉइंट होता है वो होता है हमारा स्क्वायर ब्लेड 15 सेंटीमीटर, जो कि यहाँ पर ये दो 90 डिग्री एंगल पे अगर समतलता की जांच करनी हो सरफेस की तो वहाँ पर हम ट्राई स्क्वायर या फिर ये स्क्वायर ब्लेड का इस्तेमाल करते हैं। इसका स्टैंडर्ड साइज 15 सेंटीमीटर होगा। 17 पॉइंट जो होता है वो होता है स्क्राइबर 15 सेंटीमीटर, जो कि इतना सा होगा, ठीक है, जो कि मेटल रिमूविंग काम में लिया जाता है। इसी के साथ में जो ये होता है टोंग होल्डिंग, यानी कि एक चिमटा जो कि किसी भी चीज़ को होल्ड करके एक, एक स्थान से दूसरे स्थान पर रखने के लिए काम में लिया जाता है, या फिर यूँ कहें तो जॉब को एक, एक स्थान से दूसरे स्थान पर छोटा सा जो है रखने में काम में लेते हैं। अब नाइनटीन पॉइंट जो होगा वो ब्रास रूल थर्टी सेंटीमीटर, या फिर यूँ कहो तो निकल क्रोम स्टील का बना होता है, थर्टी सेंटीमीटर का होता है, फिफ्टीन सेंटीमीटर का भी आता है, थर्टी सेंटीमीटर का भी आता है, ठीक है। इसका स्टैंडर्ड साइज जो होता है मापने के लिए काम में लेते हैं। अब बात करते हैं hammer ball peen one K G with handle, जो कि यहाँ पर ये हैंडल लगा रहेगा, बॉल पिन हैमर इसको बोलते हैं। हैमर कई तरह के होते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि मैंने फीटर वर्कशॉप की जो टूल है इक्विपमेंट्स है वो भी मैंने एक लिस्ट अपलोड कर रखा है, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं, तो उस वीडियो को ज़रूर देख लें क्योंकि उससे आपको इस वीडियो को समझने में काफ़ी हेल्पफुल हो जाता है। अब जो नेक्स्ट पॉइंट होता है ट्वेंटी वन, जो कि chisel cold cross nine M M का होता है, ये कुछ इस तरीके का रहेगा, जो कि ये भी जो है ठंडी धातु को काटने के लिए काम में लेते हैं। एक होता है हॉट चीजल। और ट्वेंटी टू पॉइंट जो होगा वो स्क्राइबिंग ड्राइव स्क्रू ड्राइवर होता है, जिसका साइज़ होगा twenty five centimetre blade and twenty centimetre जो होता है ब्लेड। तो यहाँ पर ये कई तरह के स्क्रू ड्राइवर होते हैं जो अलग अलग तरीके के स्क्रू को खोलने के लिए काम में लेते हैं, इनके टिप से पता लगता है और ये इसका होल्डर होगा। अब बात करते हैं ट्वेंटी थ्री पॉइंट जो कि लेग वाइज होती है, जो कि यहाँ पर ये आपको टेबल के ऊपर लगी रहेगी, जॉब को यहाँ पे फिक्स कर दिया जाएगा, लीवर को घुमाएंगे तो स्क्रीन स्प्रिंग जो है ये एक्सपेंड हो जाएगा और ये ओपन होता चला जाता है इस तरीके से, ठीक है। और इसी के साथ में बात करते हैं ट्वेंटी फोर पॉइंट की, जो कि होता है number punch and the letter punch. ये होता है किसी जॉब के ऊपर भी किसी भी आइडेंटिफाई करने के लिए कि जॉब का क्या क्या स्पेसिफिकेशन है या फिर किसने बनाया है, तो लेटर्स या फिर नंबरिंग हम कर सकते हैं। 25 नंबर जो होता है वो hacksaw frame and adjustable table होती है, जो कि 30 सेंटीमीटर का होगा। तो ये फ्रेम जो होता है ये हैक्सो ब्लेड को काम में जो होल्ड करने के लिए काम में लिया जाता है, ये इसको पकड़े रखती है, ठीक है, और ये इसका हैंडल हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब बात करते हैं 26 पॉइंट की, जो कि हैमरिंग ब्लॉक होता है। हैमरिंग ब्लॉक कुछ इस तरीके का रहता है जिसके ऊपर किसी भी जॉब को रख सकते हैं, ठोका पिंजी कर सकते हैं। Sixty five five centimetre and the sixty square का ये रहता है, ठीक है। इसके साथ में जो 27 पॉइंट होता है वो होता है मैग्नीफाइंग ग्लास 15 सेंटीमीटर। ये जो होता है किसी भी छोटे लेटर्स को देखने के लिए या फिर जॉब को देखने के लिए काम में लिया जाता है। अब बात करते हैं ट्वेंटी एट पॉइंट की, जो कि welding measuring gauge fillet and the butt, यानी कि फिलेट जॉइंट और बट जॉइंट का मापन करने के लिए हम इस डिवाइस का इस्तेमाल करते हैं, मेजरिंग डिवाइस होता है। अब बात करते हैं file file hand round bastard file, ये मटेरियल को रिमूव करने के लिए काम में लेते हैं। फाइल जो होता है वो कई प्रकार का होता है, इसका वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा बहुत जल्द, ठीक है। तो आपको पता चल जाएगा कि फाइल कितने कितने प्रकार का होता है, क्या क्या क्लासिफिकेशन होता है, ठीक है। अब बात करते हैं फ्लैट फाइल का, जो कि आपके थर्टी फाइव सेंटीमीटर रफ होता है, जो कि यहाँ पर आपको दिया होगा, इसके ऊपर कुछ दांते कटे रहते हैं जिससे कि मेटल को रिमूविंग करने में काम में लिया जाता है। अब बात करते हैं स्पैनर की। स्पैनर के जैसे अगर दोनों मुंह खुले हुए हैं तो यहाँ पर इसका जो डबल एंडेड होते हैं, जो कि 12 M M and the 15 M M के यहाँ पे कई तरीके के साइज़ मार्केट में अवेलेबल होते हैं, इसलिए मैंने सारे यहाँ पे पुटअप कर दिए हैं। अब आप देख सकते हैं कि spanner, spanner D E six, six M M to fifteen M M, one point five M M set. तो ये देख सकते हैं यहाँ पे एक तो रिंग टाइप हो गया और ये के ओपन हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से जो है यहाँ पर मार्केट में इस तरीके के भी कई तरीके से जो है स्पैनर अवेलेबल हो जाते हैं। क्लैम्प्स जो कि ten centimetre, fifteen centimetre, twenty centimetre और थर्टी सेंटीमीटर के यहाँ पे मैंने दिए हैं। वैसे बता दूं कि क्लैम्प कई तरीके के होते हैं, अगर आप बोलेंगे तो उसका वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा, लेकिन हाँ कम कमेंट जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें फ्रेंड्स, हमारा हौसला बनता है। और साथ ही साथ जो है यदि आपको वीडियोस हमारी पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। इसी के साथ में जो बात करते हैं थर्टी फोर पॉइंट की, जो कि हैमर स्लेज डबल फेस, ये हैमर आपने देख ही रखा है, तो आप मेरा जो है fitter tools वाला जरूर देखें, मैंने कई तरह के उसमें हैमर जो है वो अपलोड कर रखे हैं। और इसका जो वेट होगा वो होगा आपका थ्री के जी का होगा। थर्टी फाइव पॉइंट जो होता है पाइप रिंग, जो कि पाइप को किसी भी कसने के लिए किसी स्थान पर जो है ये हम पाइप रेंच का इस्तेमाल करते हैं। ये रिंग घुमाएंगे तो ये जो है इसके मुंह जो है वो ओपन हो जाते हैं। तो 25 सेंटीमीटर एंड 35 सेंटीमीटर के, बट मार्केट में इन तरीके के कई सारे रिंच जो होते हैं वो अवेलेबल हो जाते हैं। अब बात करते हैं स्टील टेप, जो कि इसको हम इंची टेप, इंची टेप भी बोलते हैं, जो कि फ्लेक्सिबल इन केस होता है, 182 सेंटीमीटर तक का इसका स्टैंडर्ड साइज होता है। अब बात करते हैं welding torches with ten ten nozzle, दस नोजल के साथ में अवेलेबल होता है ये टॉर्च, बट एंड जो होता है two to forty five low pressure with nozzle होते हैं, ठीक है। तो ये इसका एक स्पेसिफिकेशन हो जाता है कि वेल्डिंग टॉर्च जो होता है इसमें पीछे दो पाइप लगे रहते हैं, जो इसमें एक तो ऑक्सीजन, एक एसिटिलीन, ऐसे कई तरीके के सिलेंडर्स का इस्तेमाल करके जो है हम वेल्डिंग टॉर्च का इस्तेमाल करते हैं। आगे नोजल लगी रहेगी, ठीक है। अब बात करते हैं थर्टी एट पॉइंट की, जो कि अर्थिंग क्लैम्प्स होती है। अर्थिंग क्लैम्प्स जाके भी अर्थिंग का खतरा ना बने, इसके लिए इन, इन चार प्रकार की क्लैम्प्स का इस्तेमाल हम अर्थिंग के लिए करते हैं वेल्डिंग के दौरान। अब बात करते हैं पाइप कटर का, जिसका कैप जो होता है 50 एम एम डायमीटर का होगा। ये कुछ इस तरीके से शेप रहेगा, पाइप को यहाँ क्लैम्प कर देंगे और उसके बाद में कटिंग की जाती है। अब बात करते हैं जो कि cutting torch oxy acetylene with cutting nozzle three by sixty four. तो ये नोज़ल जैसे कि मैंने बताया है कि आगे लगी रहती है, जो कि कटिंग करने के लिए welding के दौरान भी काम में लिया जाता है, गैस कटिंग के दौरान। अब बात करते हैं 41 पॉइंट की, जो कि heavy duty cutting and squeezing blow pipe with cutting squeezing nozzle होती है। तो आप यहाँ देख सकते हैं हैवी ड्यूटी अगर कटिंग करनी है, गैस कटिंग करनी है, तो वहाँ पर ये दो नोज़ल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और साथ ही साथ जो है ये ब्लो पाइप होता है। अब बात करते हैं इलेक्ट्रोड होल्डर 400 एम्पियर का, जिसकी भी इतनी करंट कैपेसिटी होती है और ये जो है आपका इलेक्ट्रोड को कैरी करता है welding के दौरान, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रोड होल्डर हो जाता है। अब बात करते हैं जो कि welding रबर होज होती है ऑक्सीजन एंड एसिटिलीन के लिए, जो कि ये पाइप होती है रबर की। और रबर होज क्लैम्प्स जो होते हैं पाइप को कैरी करने के लिए, कहीं पे भी अटैचमेंट लगाने के लिए जो है इन क्लैम्प्स का इस्तेमाल करते हैं। ये क्लैम्प्स कई तरीके की होती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं 45 पॉइंट की, जो कि हमें जो है स्पिंडल की होती है। ये देखिए यहाँ पे स्पिंडल लगा रहेगा, उसको ओपन करने के लिए काफ़ी ताकत के साथ में इस स्पिंडल की का इस्तेमाल करते हैं for opening the cylinder valve, valve को ओपन करने के लिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि pressure regulator oxygen double stage. तो यहाँ पर ऑक्सीजन ये रेगुलेटर होता है जो कि ऑक्सीजन की मात्रा को जो है लिमिटेड मात्रा में भेजने में या रोकने में सक्षम होती है। यहाँ पर इसका प्रेशर दिखा दिया जाता है ऊपर रेगुलेटर के ऊपर लगे रहती है स्क्रीन। अब बात करते हैं यहाँ पर आपका प्रेशर रेगुलेटर जो कि एसिटिलीन के लिए होता है। एसिटिलीन के लिए ये रेगुलेटर का इस्तेमाल किया जाता है। जैसा कि आप जानते हैं tip cleaner, tip cleaner cleaner क्या करता है, किसी भी होस के किसी भी टिप को जो है क्लीन करने के लिए जो है यहाँ पे हम टिप क्लीनर का इस्तेमाल करती है। पत्तियाँ होती है जिससे कि साफ़ की जाती है, ठीक है। अब बात करते हैं जो कि ग्लासेस coloured one hundred and eight M M into eighty two M M into three M M DIN one A M one ampere to thirteen ampere तक के जो है इनका स्पेसिफिकेशन होता है इस तरीके से, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा जो है लाइटिंग को यहाँ पर यहाँ पर ये देखने के लिए काम में लिए जाते हैं ग्लासेस को। अब बात करते हैं glass white one hundred and eight M M into eighty two M M. तो ये आप देख सकते हैं, ये लंबाई चौड़ाई इस तरीके से जो है यहाँ पर आपका वाइट ग्लास होता है। आउटफिट स्पैनर जो होते हैं वो कुछ इस तरीके से होते हैं, कहीं पे भी ओपनिंग करने के लिए नट बोल्ट को, है ना, तो वहाँ पर जो है आउटफिट स्पैनर का इस्तेमाल हम कर सकते हैं। इसी के साथ में जो है spanner hose pipe black and red five M M, तो ये भी होज पाइप होते हैं, काम में लिए जाते हैं welding के दौरान। अब बात करते हैं फिफ्टी थ्री पॉइंट की, जो कि लेदर स्लीव्स होती है, कुछ ये जो है हैंड को प्रोटेक्ट करती है, लेदर स्लीव्स होती है, ठीक है। अब transformer welding, continuous welding, current with all accessories, copper wound thirty sorry three hundred ampere to and four hundred ampere की जो ये है ट्रांसफार्मर welding के लिए काम में लिया जाता है, जो कि कंटिन्यूस करंट welding देते हैं, welding को जो है करंट देने के लिए काम में लिया जाता है, ठीक है। विथ ऑल एसेसरीज इसके साथ में होती है। ये कुछ इसका आउटलुक इस तरीके से नज़र आता है। अब बात करते हैं जो कि आपके arc welding set rectifier with type Three hundred four four fifty ampere continuous welding, ये डीसी सॉरी arc welding के लिए काम में लिया जाता है, जो कि ऑल एसी सीरीज़ के साथ आता है, तीन सौ से साढ़े चार सौ एम्पियर तक के करंट के लिए कॉपर वाउंड इसकी होती है और इसका आउटलुक कुछ इस प्रकार से नज़र आता है। अब बात करते हैं फिफ्टी सिक्स पॉइंट की, जो कि welding जनरेटर होता है, जहाँ के भी मेन सप्लाई नहीं होगी तो वहाँ पर जो है सप्लाई देने के लिए काम में लेता है। डीसी रोटरी सेट होता है, तीन सौ, दो सौ से तीन सौ ampere with all AC series के साथ आता है, कॉपर वाउंडिंग के साथ आता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब बात करते हैं सी ओ टू welding machine, जो कि कंप्लीट चार सौ एम्पियर की होती है। ये कुछ इसका आउटलुक इस तरीके से नज़र आता है और इसका जो एम्पियर होता है कैपेसिटी वो चार सौ एम्पियर तक की होती है। सी ओ टू welding करने के लिए काम में लिया जाता है। अब ऐसे ही टी I G welding के लिए जो कि तीन सौ एम्पियर तक की होती है, फ्लेक्सिबल कपलिंग होती है, कॉपर वाउंड होती है भी, इसका लुक कुछ इस तरीके से नज़र आता है आउटलुक। अब बात करते हैं फिफ्टी नाइन्थ पॉइंट की, जो कि welding केबल टू कैरी साढ़े तीन सौ एम्पियर, जो कि साढ़े तीन सौ एम्पियर की होती है विथ फ्लेक्सिबल रबर कॉपर, है ना। तो ये इसका आउटलुक कुछ इस तरीके से होता है, ऊपर की रबर कैप होती है, मतलब कोटिंग होती है और अंदर जो है कॉपर वायर होते हैं। अब बात करते हैं लग्स फॉर कैप केबल्स के लिए, केबल को अटैच करने के लिए किसी भी ट्रांसफार्मर या कहीं पर, तो वो जो है यहाँ पे ये इन लग्स का इस्तेमाल करते हैं जिससे कि भी अच्छी तरीके से लग सके। अब बात करते हैं जो कि cutting oxygen cutting machine complete, जो कि इस तरीके से रहती है, जो कि कटिंग करने के लिए काम में ली जाती है। अब बात करते हैं गैस वेल्डिंग, जो कि पोजिशनर के साथ में आता है और इसका ये स्टैंडर्ड साइज़ होता है eight twenty two centimetre into ninety two centimetre plus जो होगा वो सिक्सटी सेंटीमीटर फायर ब्लॉक्स के साथ में आता है। ये कुछ इसका रहता है। अब बात करते हैं arc welding टेबल, जो कि पोजिशनर के साथ में आता है। ये arc welding टेबल होती है जो ये कंट्रोल करती है, यहाँ पे कंट्रोल बॉक्स लगा रहेगा और इसका जो साइज़ होगा स्टैंडर्ड वो one twenty two centimetre into ninety two centimetre into sixty centimetre होता है। अब बात करते हैं trolley for the cylinder high pressure unit, जो कि दो सिलेंडर्स को एक साथ ले जाने के लिए काम में लिया जाता है, हाई प्रेशर यूनिट वाले सिलेंडर्स को। और इसी के साथ में बेंच शीयर कटर जो होता है, बेंच को शीयर करने के लिए जो है कैपेसिटी इसकी होती है फाइव एम एम तक की, जो कि इस तरीके का डिवाइस होता है। अब बात करते हैं डी ग्राइंडर, जिसको हम पेडेस्टल टाइप ग्राइंडर मशीन भी कहते हैं, जो कि ग्राइंडिंग करने के लिए काम में लेते हैं। और ये जो व्हील होगा ये आपका थर्टी सेंटीमीटर तक का कैरी कर सकता है, ठीक है। इसी के साथ में बेंच वाइज, जो कि बेंच वाइज फ्रेंड्स मैं बता दूँ, fitter tools को एक बार ज़रूर देख ले, उसमें से इसके बहुत सारे टाइप्स जो है उस वीडियो में मैंने डिस्क्राइब कर रखे हैं, ठीक है फ्रेंड्स, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब बेंच वाइज जो कि इस तरीके से रहता है, पहले ही बताया, ये लीवर घूमेगा, ये आगे का मूवेबल जॉब खुलेगा और बीच में जॉब को लगा के कस दिया जाएगा, ठीक है। और इसी के साथ में सिक्सटी एट पॉइंट जो होता है वो होता है पावर सो, जो कि पावर कटिंग हेक्सा कटिंग की तरह ही होता है, बस ये जो है ऑटोमेटिक मशीन मशीनरी के तौर पे जो है कटिंग करने के लिए पावर सो तेज़ी से काटती है, ठीक है। तो इसका कुछ आउटलुक इस तरीके से होता है। फिर इसके बाद में ए जी सेवन ग्राइंडर, जो कि आपका किसी भी सरफेस को घिसने के लिए काम में लिया जाता है। ये व्हील लगा रहेगा, व्हील गार्ड होगा और ये हैंडल होता है और इसको ए जी सेवन ग्राइंडर कहते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं सेवेंटी पॉइंट जो कि पोर्टेबल ड्रिलिंग मशीन होता है। कैपेबिलिटी जो होती है इसकी सिक्स एम एम तक का बिट लगा सकता है और इतना बड़ा होल कर पाएगा, ठीक है। ये आपका portable hand grinding hand drilling होता है। अब जो सेवेंटी वन पॉइंट होता है वो होता है फायर एक्सटिंग्विशर, जो कि from type and C O two type का होता है, जो कि आग को बुझाने के लिए इस ये जो सिलेंडर होता है वो काम में लिया जाता है, ठीक है। और इसी के साथ में 72 पॉइंट जो होता है वो मेटल ब्लॉक होता है, ये इस तरीके से जो कि कुछ भी सामान रखने के लिए काम में लिया जाता है। इसका रेक का जो स्टैंडर्ड साइज़ होगा वो one eighty two centimetre into one fifty two centimetre into forty five centimetre. तो वन एटी टू ये हो जाएगा, वन फिफ्टी टू ये हो जाएगा और फोर्टी फाइव सेंटीमीटर ये हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं इंस्ट्रक्टर टेबल जो कि इस तरीके की रहती है और ब्लैक बोर्ड जो होता है वो कुछ इस तरीके से रहेगा, ठीक है। और इंस्ट्रक्टर टेबल जो होगी वो कुछ, चेयर जो होगी वो कुछ इस तरीके से रहती है। साथ में फर्स्ट एड बॉक्स, जैसे कि कोई दुर्घटना के दौरान अगर चोट वोट लग जाती है तो उसके लिए फर्स्ट एड बॉक्स रखा जाता है। वेल्डिंग हेलमेट्स जो कि इस तरीके से होते हैं, है ना, और फेस को प्रोटेक्ट करते हैं। और फायर बकेट्स जो होती है वो कुछ ये रहती है जो कि आग बुझाने के लिए इन बकेट्स का इस्तेमाल करते हैं। साथ ही जो लास्ट पॉइंट होता है वो स्टील लॉकर्स होते हैं विथ एट पिजन होल्डर्स होते हैं। इनके अंदर जो है हम किसी भी सामान को जो है कैरी करके रखते हैं। तो thank you for watching this video and.